किसान भाइयों, फरवरी आधी होने वाली है और <clears throat> जिन किसान भाइयों का धान तैयार है मतलब जिन्होंने गेहूँ नहीं बोए, दिसंबर से जुताई हो रही है खेतों की, जैसा हमारा ये है, इसमें हमने पत्ती जोती मल्चर से, फिर पलाव से चलवाया, हैरो, रूटावेटर, टीलर वगैरह वगैरह, इसकी दसी जुताई होली। तो अगर ऐसे खेत हैं तो पलेवा करके गन्ना बोएँ, सूखे में ना बोएँ। सूखे में तो वो बोया जाता है गन्ना जैसे गेहूँ का है, क्योंकि गेहूँ काटने के बाद में एक एक दिन लेट होता है, इसलिए किसान झाड़ पैड दो तीन बार जुताई करके और एकदम खूड़ निकाल कर गन्ना बो कर पानी दे देते हैं, क्योंकि उसमें टाइम की बचत होती है। जिसे फागन का गन्ना बो बोना है, अगर सब समय हो तो पलेवा करें, पलेवा का और ये मज़ा आता है, क्योंकि पलेवा आने में भी पंद्रह दिन लग जाते हैं। अभी ठंड पड़ रही है, आज छः फरवरी है और ये दस से पंद्रह फरवरी तक अगर पले हो जाए तो पूरे फरवरी में <clears throat> ये जुताई आएगा खेत, और फिर इसमें रगड़ा लगेगा, मतलब मैड़ा मारा जाएगा, फिर इसकी जुताई की जाएगी। कम से कम दो बार रूटावेटर, दो तीन बार टीलर, भान बनाया जाएगा। बोते बोते फिर भी पंद्रह मार्च आ जाएगी और पंद्रह मार्च तक फागण का गन्ना बू जाना चाहिए। यूँ तो फिर आदमी लेट करेगा, अप्रैल आ गई फिर तो गेहूँ का और फागन का एक सा ही हो जाएगा। कोशिश तो ये होनी चाहिए मार्च के फर्स्ट वीक में बू जाए, लेकिन पंद्रह मार्च तक बुझाए कोई दिक्कत नहीं है। तो भाइयों, जितना सही टाइम टाइम पे बुएगा और जितनी हम तैयारी करके बोएँगे उतनी हमारी पैदावार बढ़ेगी। कुछ मेरे भाई सोचते हैं हम झाड़ पैड़ पाड़ के बो दें और वो ऐसे हो जाएगा, ऐसा नहीं है। गन्ने की पैदावार लेने में बहुत एट्टी ए एडी जो चोटी तक का जोड़ लगाना पड़ता है। जो मेरे भाई कहते हैं ना कि मैंने 120 से 130 कुंटल निकाल दिया, तो अगर उनका खर्चा लागत लगाई जाए तो उन्हें कुछ भी औसत नहीं आ पाता, क्योंकि लागत बहुत आती है गन्ने में। <clears throat> जो खेती नहीं करते वे सोचते हैं जितनी पैदावार हुई उसे रेट से गुणा कर दो तो उनका किसान माला माल हो गया, ऐसा नहीं है। बहुत लागत आती है। कुछ लोगों ने देखा देख गन्ना बो दिया, किसानों की हिरस करी, उनका गन्ना नहीं हो पाया क्योंकि उन्हें जानकारी नहीं है। इसकी तो बच्चे की तरह परवरिश की जाती है।